हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है React JS का पार्ट नंबर 43 गाइस। इसके अंदर हम देखेंगे आपका React forwardRef के बारे में। इससे पिछली दो वीडियो के अंदर हमने रेफ और useRef hook के बारे में पढ़ लिया है। अगर वो नहीं देखा आपने वीडियो तो आपको पहले वो वीडियो देखनी चाहिए, तभी जाके ये वीडियो आपको समझ में आएगी। तो इस वीडियो के अंदर हम forwardRef के बारे में देखेंगे कि ये कैसे वर्क करता है आपका फंक्शन component के साथ में। जैसे कि पिछली मैंने लास्ट में आपको बताया था कि क्लास component के साथ में भी वर्क करता है और फंक्शनल component के साथ में भी वर्क करता है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको फंक्शनल component के साथ में इसको यूज करके दिखाऊंगा कि कैसे हमें इसे यूज करना चाहिए, theory and practical guys. And जैसे कि गाइस मैंने आपको हर एक वीडियो में बताया React JS Tutorial की सीरीज चल रही है। कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख सकते हैं। एंड आपको मेरी किसी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके अपने डाउट को आप पूछ भी सकते हैं। सारे के सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाएं एंड फॉलो कर लें। चलिए यहाँ पे चलते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है आपका what is a forwardRef, तो उसका छोटा सा इंट्रोडक्शन रखा है, इसको रीड कर लेते हैं पहले। In React forwardRef is a special function in React that allow you to forward a ref from a parent component to a child component. It is a primarily used when you need to access the DOM element or component instance of children component from its parent. It means कि मैंने यहाँ पे जो मेंशन करा है, सबसे पहले ये जो forwardRef है ये special function होता है आपका React के अंदर। ये हम इसलिए यूज करते हैं, जैसे कि आपने रेफ देखा था क्लास component के साथ में और useRef देखा था हुक जो आपको फंक्शन component में यूज होता है। तो उसमें हम क्या करते हैं, हम किसी भी डॉम के अंदर से जो भी एलिमेंट हमें पिक करना होता था तो हम उसके मेथड के यूज करने के बाद में हम उसे पिक करते थे, राइट। अब क्या चाहते हैं आप कि आपका जो करंट, it means कि parent component है वो तो रहे, बट आप चाहते हैं जो जितने भी चिल्ड्रन components हैं ना वहां से भी आप सारी की सारी चीजें कंट्रोल कर सकें forwardRef के साथ में। तो ये चीज आपका पॉसिबल होता है किसके साथ में, forwardRef के साथ में, because क्योंकि हम चिल्ड्रन component को एक्सेस कर पाते हैं वहां पे। वो तो देखेंगे अभी कैसे होता है। अब इसका the primary use case for forwardRef, क्यों हम इसे यूज करते हैं। सबसे पहले आपका accessing DOM elements. If you need to focus, scroll, perform other DOM related operation on child component, you can use forwardRef to get access to child DOM elements. Okay, तो यहां पे मैंने मेंशन करा है कि अगर आप कुछ परफॉर्म करना चाहते हैं, फोकस, scroll और जो भी डॉम से रिलेटेड आप करना चाहते हैं अपने चिल्ड्रन component के अंदर, बट कंट्रोल आप रखना चाहते हैं किस पे, parent component पे, तो वो पॉसिबल हो पाता है हमारे forwardRef के अंदर। ओके, सेकंड पॉइंट है आपका यहाँ पे exposing child component functions. You might have some functions in the children component that you want to trigger from the parent component. Using forwardRef, the parent component can call those functions directly on child component instance. It means suppose आपने कोई भी फंक्शन लिखा है अपना चिल्ड्रन के अंदर, ओके, और आप चाहते हैं कि वो आपका ट्रिगर कब करेगा आपका, जब आप क्लिक करेंगे किस पे, parent component पे। तब जाके आप वहां पे उसको कंट्रोल कर सकते हैं कि चिल्ड्रन component की जितने भी आपने डिक्लेरेशन कर रखी है वो सारे के सारे आप parent component पे कर सकते हैं बहुत इजी तरीके से। ये है आपका छोटा सा थ्योरी का पार्ट। अगर आपसे इंटरव्यूअर पूछता है कि what is a forward ref, तो आपको ये पैराग्राफ छोटा सा पहले बता देना है, एंड सेकंड ये दोनों पॉइंट आपको बता देना है कि जिससे कि वो समझ सके कि आपको forwardRef की नॉलेज है। आप एग्जाम्पल में कैसे बताएंगे, तो एग्जाम्पल के लिए चलेंगे हम सबसे पहले अपने एडिटर पे और एडिटर पे इसे प्रैक्टिकल करके देखते हैं हम भी। सो गाइस, एडिटर पे आने के बाद में सबसे पहले हमारे पास में जो फाइल मिलेगी हमें app.js, इसी के ऊपर हम करेंगे और ये फंक्शनल component है हमारा, ओके। और इसका जो आउटपुट हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको क्या करूंगा, यहाँ पे एक चिल्ड्रन component पहले बनाते हैं और उसके एक इनपुट को पहले गेट करके देखते हैं, एंड then उसके बाद मैं आपको कॉल, जो फंक्शन वाला कॉल है ना, कि फंक्शन कैसे parent से कॉल हो सकता है, वो वाला मेथड मैं आपको सिखाता हूं। तो पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं एक नई फाइल बना लेता हूं जिसका नाम मैं दे देता हूं आपका children.js, ये मैंने दे दिया। यहां पे मैं करूंगा आपका फंक्शन component कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, मैं क्या करता हूं पहले डिजाइन ही कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से। अब इतनी चीज को सबसे पहले इंपोर्ट करवाएंगे हम यहाँ पे, ये मैं कर देता हूं आपका एग्जाम्पल वन के लिए, ठीक है, कि हम करने क्या वाले हैं। चिल्ड्रन component हमारे यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है, ये देखिए। करेंगे सेव एंड सेव करने के बाद यहाँ चलेंगे तो यहाँ पे आपको विजिबल हो भी रहा है, ओके। अब आप यहाँ पे कैसे डिक्लेयर करेंगे, कैसे बनाएंगे इन सारी चीजों को, तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आपको यूज हुक के साथ में बताया था, useRef वाले हुक के साथ में, कि हम पहले इंपोर्ट करेंगे यहाँ पे आपका क्या, useRef, ओके। और हम यहाँ पे क्या करेंगे, एग्जाम्पल वन, ओके। मैं कॉन्स्ट लूंगा, कॉन्स्ट इनपुट रेफ कर लेते हैं मानिए, ठीक है। useRef होगा हमारा यहाँ पे और ये होगा हमारा नल, ठीक है, ये स्टोर करवाने के लिए पहली चीज। अब इसके बाद में कॉन्स्ट बनाऊंगा मैं। अब मैं क्या करता हूं, एक एरो फंक्शन बना लेता हूं यहाँ पे, जिससे कि हम क्लिक करके जो हमारा इनपुट है उसकी वैल्यू को ले सकें, ठीक है, या अपडेट कर सकें, ऐसा कुछ। तो हम क्या करेंगे, इनपुट, इनपुट के बाद में क्या करेंगे, रेफ डॉट करंट वैल्यू। ये जो मैं ले रहा हूं यहाँ पे करंट डॉट वैल्यू, ये मैंने ऑलरेडी पिछली दो वीडियोस में आपको समझा रखा है कि कैसे मिल रहा है हमें ऑब्जेक्ट के फॉर्म में, वहां से हम गेट कर पा रहे हैं इस चीज को, ओके। अब इसके बाद में मैं क्या करूंगा, मैं टेन थाउजेंड मानिए मैं सेट करवा देता हूं पहले एक वैल्यू। अब इस वैल्यू को सेट करवा देंगे हम, बट उससे पहले यहां पे करना क्या होगा हमें, देखिए यहां पे भी हमने डॉट लगा दिया, कॉमा लगाएंगे, तो यहां पे हमें पास करना होगा। कैसे पास करना होगा हमें, यहाँ पे हम यहाँ पे क्या करेंगे, रेफ लेंगे, ठीक है। रेफ के बाद में यहां पे हमें लेना होगा आपका curly braces input ref, okay. हम यहां पे अपने चिल्ड्रन component में यहां से जो फंक्शन हमने डिक्लेयर करा है वो वहां पे भेज रहे हैं। अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम, यहाँ पे जो हमारा इनपुट है, अभी इनपुट होगा हमारा कहां पे, इनपुट होगा हमारा चिल्ड्रन component में, बट जो फंक्शन होगा वो हमारा parent पे होगा। देखिए कैसे होगा, तो मैं यहाँ पे आपका क्या कर रहा हूँ, एक बटन बना रहा हूं, ऑन क्लिक का फंक्शन बना रहा हूं, अपडेट इनपुट करके जो अभी फंक्शन बनाया हमने ऊपर वो यहीं कॉल करवा देंगे, ठीक है। बट जो रेफरेंस लेंगे हम, जो डॉम मॉडिफाई करेंगे हम, वो चिल्ड्रन component का करने वाले हैं, ओके। तो ये हो गया हमारा बटन।
ये हो गया हमारा चिल्ड्रन component और यहाँ पे हमने इसे डिक्लेयर कर दिया कुछ इस तरीके से। अब आप सोचेंगे कि चिल्ड्रन component में हम इसे यूज कैसे कर सकते हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पे इसका यूज कैसे करना होगा, हम कैसे यहाँ पे रिसीव कैसे करते हैं, रिसीव करते हैं हम प्रॉप्स के थ्रू, राइट। अब प्रॉप्स कैसे होगा, तो मानिए प्रॉप्स ले लिया मैंने और एक अब यहाँ पे क्या होगा रेफ। अब मैं यहाँ पे रेफ क्यों ले रहा हूं, जब कभी भी हम कोई भी डेटा भेजते हैं अपने पेरेंट टू चिल्ड्रन पे तो हम वो प्रॉप्स के थ्रू गेट कर पाते हैं अपने चिल्ड्रन पे, राइट। बट यहाँ पे जो आपका रेफ होता है ना, जो forwardRef के साथ चीजें आप करना चाहते हैं, वहां पे आपको रेफ के अंदर वैल्यू देखने को मिलेगी, ओके। अब क्या करते हैं हम यहाँ पे इसको हम, मैं करता हूं रिमूव। रिमूव करने के बाद में मैं सबसे पहले लिखूंगा यहाँ पे आपका एग्जाम्पल वन, और एग्जाम्पल वन लिखने के बाद में मेरे पास में एक इनपुट है, मैं टाइप बता देता हूं उसका होगा ये, ठीक है, ref is equal to curly braces में आपका रेफ। अब आप चाहें तो जो भी नाम रखना चाहें वो यहाँ पे रख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको प्रॉप्स के टाइम पे बताया था, जो भी नाम रख सकते हैं आप वो रख लें। बट मैं आपको प्रॉप्स इस यूज नहीं कर रहे हैं हम प्रॉप्स यहाँ पे, बट मैं रख के दिखा रहा हूं कि आपको प्रॉप्स में ये वैल्यू नहीं मिलेगी, किसमें मिलेगी, रेफ में, जो कि आपकी सेकंड पैरामीटर होने वाली है चिल्ड्रन component की। forwardRef को यूज करेंगे तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे forwardRef को इंपोर्ट करवाएंगे अपने किसमें, चिल्ड्रन component में। forwardRef यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आने के बाद में मैं क्या करता हूं, यहाँ पे एक्सपोर्ट को नीचे लेके आता हूं, ठीक है। नीचे लाने के बाद में हमारे component का नाम क्या है, चिल्ड्रन component. अब क्या करना होगा आपको, इसको, ये ऑलरेडी रैपर होता है गाइस, ठीक है, आपको कुछ इस तरीके से इसको डिक्लेयर करना होगा, देखिए, जिससे कि रैप हो जाए पूरा का पूरा आपका चिल्ड्रन component, की वो रेफरेंस उठा सके आपका कौन, parent component, ठीक है। तो ये चीज मैंने यहाँ पे डिक्लेयर करी और ले भी ली मैंने, और यहां से हमारा ये जो फंक्शन था ये है, और यहाँ पे हमारा बटन। इतनी चीज को अगर मैं सेव करूं और सेव करके यहाँ पे चलूं तो यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करूं एक बार और, तो आपको यहाँ पे बटन और यहाँ पे आपका इनपुट विजिबल हो भी रहा है। अब मैं जैसे ही इस बटन पे क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद में 1000 यहाँ पे आपकी वैल्यू हमने सेट करवा दी अपने इनपुट के अंदर। आप चाहते हैं कोई और यहाँ पे फंक्शनैलिटी इसके अंदर चलाना, जैसे कि मैंने पिछली कुछ वीडियोस में आपको दिखाया भी था, तो वो आप क्या करेंगे यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना होगा, यहाँ पे कॉपी कर लूंगा मैं, ठीक है। कॉपी करने के बाद में मानिए मेरा रेड कलर लेना है, ठीक है, तो मैं यहाँ लिख लेता हूं आपको रेड। रेड के बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ वैल्यू नहीं आएगा, अब आपको मिलेगा यहाँ पे स्टाइल डॉट कलर। इतनी चीज को करूंगा सेव, एंड सेव करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि ये चीज मैंने पिछली वीडियो में आपको पेरेंट के अंदर ही करके दिखाई थी app.js में, बट अभी हम कैसे चला पा रहे हैं, अभी हम चला पा रहे हैं अपने चिल्ड्रन component के अंदर। इनपुट हमारा चिल्ड्रन component में है और बटन हमारा पेरेंट पे है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद आपका देखिए रेड कलर भी आ रहा है आपको। आप मानिए इनपुट के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो मैं करता हूं यहाँ पे कॉपी, ठीक है, करता हूं पेस्ट, यहाँ पे मैं करता हूं बैकग्राउंड। बैकग्राउंड के बाद में हम क्या करते हैं यहाँ पे मानिए मैं ब्लू कर लेता हूं और मैं इसको कर देता हूं व्हाइट, करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद वापस चलेंगे, रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, एंड यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए आपका इनपुट ब्लू कलर और आपका टेक्स्ट व्हाइट कलर हो चुका है। अब अब इसके अंदर मैंने आपको एक और चीज सिखाई थी पिछली कुछ वीडियोस में, फोकस, ओके, ऑटो फोकस, जो फोकस करता है ना आपका इनपुट वो। तो मानिए मैंने क्या करा, यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लेता हूं, कॉपी करके मैं यहीं पे इसको क्या करता हूं, देखिए कुछ इस तरीके से, ये मैंने क्या करा फोकस। अब ये फोकस मैंने ले लिया। अब इसके बाद मैं करूंगा मैं जैसी सेव, ओके, अब यहाँ पे आप देखेंगे हमने फंक्शन को बंद कर दिया, करेंगे सेव एंड सेव करने के बाद में चलेंगे यहाँ पे अपने ब्राउजर पे, यहां करूंगा मैं क्लिक। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे अभी तक जब हम इसमें वैल्यू अपेंड कर रहे थे तो आपका इनपुट, आपका कर्सर यहाँ पे फोकस में नहीं था, बट अब आप देखेंगे जैसे मैंने डॉट फोकस यहाँ पे मैंने यूज करा है तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये आपका आउटलाइन बन चुका है, ठीक है। तो ये सिनारियो आप समझ गए कि एक था कि आप मानिए कि आपने एक फंक्शन बना लिया, फिर उसके बाद में आप भेज रहे हैं यहां से, ठीक है। अब ये इससे थोड़ा सा एडवांस मैं आपको चीजें बताता हूं कि कैसे कर सकते हैं आप, कि फंक्शन कैसे ट्रिगर कर सकते हैं यहीं से, इट मींस कि parent component से आप वहां पे कैसे ट्रिगर करवा सकते हैं फंक्शन को। तो मैं क्या करता हूं यहां पे एग्जाम्पल टू लेता हूं, ओके, साइड बार को करते हैं बंद, अभी कॉन्स्ट लेता हूं मैं, यहां लेता हूं मैं child ref is equal to use ref हो गया हमारा, ठीक है। ये होगा हमारा क्या, एम्प्टी, जो मेरा चिल्ड्रन component है वो अभी खाली के लिए, ठीक है, खाली के लिए कर रखा है हमने। अब क्या करना है हमें, अब मेरे को यहाँ पे फंक्शन चलाना है एक। अब वो फंक्शन कौन सा होगा, वो चिल्ड्रन component पे होगा। तो अभी क्या करते हैं, पहले मैंने useRef तो यहाँ पे ले लिया, अब इसके बाद में चिल्ड्रन वाले component में चलेंगे, पहले यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पे भी useRef इंपोर्ट करवाना होगा। अब देखते हैं क्यों मैं करवा रहा हूं ये। And second useimperativehandle जो हमें मिलता है हुक, ओके, जो मैंने ऑलरेडी हुक्स जब मैं बता रहा था हुक्स कौन कौन से होते हैं उनमें से ये एक है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम इसका भी यूज करने वाले हैं। अब यहाँ पे आपको करना कैसे होगा, देखिए मैं यहाँ पे ले लेता हूं आपका एग्जाम्पल टू चाइल्ड रेफ, ठीक है, सेम चीज जैसे मैंने अभी वहां पे डिफाइन करी ना, सेम मैं यहाँ पे भी डिफाइन कर रहा हूं। आप अलग भी नाम रख सकते हैं बट मैं सेम ही रख रहा हूं अभी, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब इसके बाद में मैं यहाँ पे एक फंक्शन डिक्लेयर करूंगा, मैं लूंगा कॉन्स्ट, ठीक है, हैंडल बटन क्लिक कर लेते हैं, ठीक है, एंड इसके बाद में यहाँ पे इसके अंदर बस होगा कुछ नहीं, अभी कंसोल करवाएंगे हम यहाँ पे, ठीक है। हम ज्यादा कुछ फंक्शनैलिटी नहीं बना रहा मैं, बस मैं आपको ये दिखा रहा हूं कि किस तरीके से आप फंक्शन को भी यहाँ पे इंपोर्ट करवा के पेरेंट से ही कंट्रोल कर सकते हैं forwardRef के साथ में, ओके। तो यहाँ पे हमने ये फंक्शन भी बना लिया, ओके। अब इसके बाद में अब मैंने यहाँ पे यूज क्यों कर रहा हूं आपका useimperativehandle को, क्योंकि जब कभी भी आपको फंक्शन एक्सेस करना है पेरेंट पे, ओके, वाया रेफ, तो आपको इसकी रिक्वायरमेंट लगेगी ही लगेगी गाइस, ठीक है। तो कैसे लगेगी रिक्वायरमेंट, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूं, ये देखिए मैं सीधा फंक्शन लूंगा, क्योंकि ये मैंने आपको बताया था जैसे component did up mount, component will update, ये सारी चीजें मिलती थी ना, वैसे ही हमारा ये, मैं यहाँ पे रेफ रख रहा हूं, रेफ एरो फंक्शन डिक्लेयर कर दूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है।
एंड then यहाँ पे कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे ये देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो हमने अभी फंक्शन बनाया ना ऊपर वाला मेरा, ये ये कॉल करवा देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब इसके बाद में एक बटन होगा हमारा, मैं ये बटन चलेगा नहीं यहाँ पे, बस मैं आपको रेफरेंस के लिए दिखा रहा हूं कि अगर ये बटन होगा यहाँ पे मेरे चिल्ड्रन component पे, क्या ये वर्क करेगा? बट ये नहीं करेगा, देखिएगा क्यों नहीं करेगा, आगे चलेंगे हम रेफ, और रेफ के बाद में मैं क्या करता हूं यहाँ पे चिल्ड्रन, इसी बटन का हम रेफ निकाल रहे हैं गाइस, ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि इसी को कंट्रोल कर रहे हैं क्या यहाँ पे parent component पे, ओके। ये मेरा हो गया क्या बटन। अब मैंने यहाँ पे बटन बना लिया आपका, मैंने यहाँ पे useimperativehandle को यूज कर लिया, फिर मैंने एक फंक्शन बना लिया, फिर मैंने useRef बना लिया यहाँ पे, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे कर ली। अब इसके बाद में parent पे चलेंगे, parent पे आते हैं। parent पे अभी हम क्या कर रहे थे, मैंने यहाँ पे सेम useRef को चिल्ड्रन रेफ के अंदर रखा। अब मैं क्या चाहता हूं यहाँ पे वो फंक्शन कॉल करवाना, तो देखिए कैसे होगा। मैं यहाँ पे कॉन्स्ट लूंगा, मैं लेता हूं हैंडल बटन क्लिक और एक एरो फंक्शन बना लेता हूं। ये मैं यहां कंडीशन बनाता हूं, if child ref dot current है, जब ये होगा, होना चाहिए, ठीक है, इसलिए कंडीशन बना रहा हूं मैं। तो यहां पे child ref dot current dot handle, ठीक है, यहां पे ये हमें चल जाना चाहिए। अब ये चलेगा कैसे, अब मैं आपने कंडीशन तो देख ली, मैंने बना दी, बट ये चलेगा कैसे, उससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा अभी। ये देखें मैं क्या करता हूँ, सेकंड एग्जांपल कर रहा हूं इसे मैं, और यहाँ पे आपका बटन होगा, इस बटन पे बस मैं क्या कर रहा हूँ क्लिक, मैं पूरा नाम ही लिख लेता हूँ जो मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि parent से कंट्रोल कर रहा हूँ अपने चिल्ड्रन component को, ओके। अब इसके बाद मैं ऑन क्लिक, अब मैं ऑन क्लिक यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है, ये देखिए। अब यहाँ पे हम फंक्शन कौन सा कॉल करवाएंगे, हम ये वाला फंक्शन कॉल करवा देंगे। ये देखिए करूंगा मैं कॉपी और करूंगा मैं यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है। अब इतनी चीज मैंने करी, करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद में एक बार और दोबारा मैं आपको पूरा समझा देता हूं क्या करा हमने। हमने क्या करा, सबसे पहले यहां पे एक चाइल्ड चिल्ड्रन useRef को रखा जो कि स्टोर कर लेगा किसको, हमारे child component के रेफ को। और हम जब child component के अंदर जाते हैं तो यहां पे भी हमने क्या करा, इसको हमने useRef के थ्रू चिल्ड्रन रेफ के अंदर रखवा दिया, स्टोर करवा दिया। स्टोर करने के बाद में हमने एक फंक्शन बना दिया जिसके अंदर हमने कंसोल लगा दिया, children button clicked, it means कि चिल्ड्रन का जो बटन है हमारा यहाँ पे एलिमेंट डॉम में होगा, इस पे क्लिक करवाना है हमें। तो उसके लिए हमने जो चाइल्ड रेफ लिया था वो हमने यहाँ पे रेफ के अंदर पास कर दिया, ओके। और फिर उसके बाद में हमने यहाँ पे useimperativehandle को क्यों यूज करा, हमने करा क्योंकि रेफ अगर है उसके पास में, रेफ जो हमें मिल रहा है, जो आ रहा है आपका कहां, parent से, तो वो चीज हम यहाँ पे हैंडल के थ्रू इसको क्या करवा रहे हैं, अपने फंक्शन को क्लिक करवा रहे हैं। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि हमने यहाँ पे चेक करवाया पहले चाइल्ड रेफ डॉट करंट है, तो उसके अंदर जो बटन आ रहा है, जो प्रॉप्स के थ्रू हमें मिल रही है चाइल्ड से parent पे, तो फंक्शन मिल रहा है हमें, तो वो फंक्शन पे डायरेक्ट क्लिक हो जाए और जो हमारे इस बटन पे कॉल करवा दिया हमने। चलते हैं यहाँ पे ब्राउजर पे और समझते हैं इसको, ठीक है। तो उससे पहले क्या करता हूं मैं, ऊपर वाले को पहले मैं कमेंट कर देता हूं।
इसकी अभी हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, यहाँ से भी इसको कमेंट कर देते हैं, ये देखिए, ठीक है। वार्निंग आने दीजिए, अभी एरर नहीं आना चाहिए बस, ठीक है। सेव कर दिया हमने। सेव करने के बाद ओके, हमने क्या कर दिया, सेव करने के बाद हमने component को भी कमेंट कर दिया। तो करेंगे कॉपी इस वाले component को और नीचे लेके आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमें भेजना है ना यहाँ से गाइस, वो भेजेंगे हम चाइल्ड रेफ को, ठीक है। अब चाइल्ड रेफ क्यों भेजेंगे हम, चाइल्ड रेफ यहाँ से जाएगा आपका, ठीक है, यहाँ रेफ में, देन उसके बाद हमने यहाँ पे भी डिक्लेयर करा है एंड यहाँ पे उसको हमने रेफ में रख दिया है। करूंगा मैं सेव एंड सेव करने के बाद यहाँ आएंगे, यहाँ आने के बाद देखेंगे कि अब हमें दो बटन दिख रहे हैं। एक बटन आपका कहां था, क्लिक मी, जो कि हमारा चिल्ड्रन component था। एक बटन किस पे है हमारा, जिसपे मैंने लिखा है आपका click child button from parent, okay. तो सबसे पहले मैं आपको क्लिक मी पे क्लिक करके दिखाता हूं जो चिल्ड्रन component. देखिए मैं क्लिक कर रहा हूं गाइस, कुछ भी नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, क्लिक करने के बाद में। बट जैसे ही मैं यहाँ parent पे क्लिक कर रहा हूं, ओके, parent पे क्लिक करने के बाद में अभी एरर आ गया। अब एरर आया तो इस एरर को देख लेते हैं क्यों हमें एरर दे रहा है ये। ओके गाइस, सो यहाँ पे जो एरर देखने को मिल रहा है, हमने कुछ भी चेंज नहीं करा है, ओके। बस मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है आपका, जो हमने फंक्शन ऊपर डिक्लेयर करा था ना अभी आपका useRef के साथ में, उसको मैंने यहाँ पे कर दिया है आपका कमेंट। ओके, कमेंट करने के बाद में यहाँ पे चलते हैं एक बार, ओके, अब चल जाना चाहिए। यहाँ पे आते हैं, ओके, रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। रिफ्रेश करने के बाद में अब यहाँ पे देखते हैं सेम क्लिक मी पे जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ गाइस, देखिए यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे फंक्शनैलिटी और कंसोल जो लगाया था हमने वो नहीं चल रहा। बट जैसे parent वाले बटन पे हम क्लिक कर रहे हैं तो देखिए parent वाले पे मैंने सात बार क्लिक कर दिया तो देखिए सात बार यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। और ये फंक्शन कहाँ पे है, ये आपका चिल्ड्रन component पे रखा है, ओके, और चिल्ड्रन component पे ही हमने चीजें कर रखी हैं। बट आपने देखा इसको मैं यूज कैसे कर रहा हूं, यूज कर रहा हूं आपका parent पे, और किसके थ्रू, forwardRef के थ्रू। और यहां पे आपको दिख रहा होगा मैंने यूज करा है आपका useimperativehandle को भी, ओके, तो ये इसकी वजह से भी हो पा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे ये बटन है, इसी का यहाँ पे क्लिक करके जो आपका कंसोल चल रहा है चिल्ड्रन का, ये चल रहा है। बट हम इसे क्लिक कहां से करवा रहे हैं, क्लिक करवा रहे हैं यहाँ कंडीशन बेस की, यहाँ पे अगर करंट है तो उसके वहां पे क्लिक हो जाए और यहाँ पे आपका वो फंक्शन हमने कॉल करवा दिया है, ओके। तो देखिए ये भी आपके आप कर सकते हैं इसके साथ में forwardRef के साथ में। और जो रेफ हमने पिछली वीडियोस में देखा था, आपने देखा कितना सारा यूज है इन सारी चीजों का। तो उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो में जो चीजें मैंने आपको बताई वो समझ में आई होंगी गाइस। अगर कहीं पे भी आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके अपने डाउट को आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्या पढ़ाने वाला हूं वो भी एक बार देख लेते हैं। सो गाइस, नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे आपका React के अंदर कंट्रोल्ड component के बारे में। कंट्रोल्ड component है क्या, इसको कैसे यूज करना चाहिए, theory and practical guys. Thanks for watching this video. जब तक के लिए till then bye bye guys.